Kanpur से मंडल ब्यूरो प्रभारी प्रीति बाथम की खास रिपोर्ट। भाजपा प्रवक्ता द्वारा दिए गए विवादित बयान को लेकर जीसी जुमे की नमाज के बाद दुकानें बंद करवाने में दो समुदायों के बीच हुए पथराव, उपद्रव व बमबारी। शुक्रवार को Kanpur के बेकनगंज इलाके में जुमे की नमाज के बाद भाजपा प्रवक्ता नूपुर शर्मा द्वारा दिए गए पैगंबर मोहम्मद साहब के लिए आपत्तिजनक टिप्पणी पर लोगों ने नाराजगी जताई। मुस्लिम समुदाय के लोग सड़कों पर भारी मात्रा में दिखाई दिए। यतीम खाने के पास बाजारों को बंद करवाने के मकसद से दो समुदाय आपस में आमने सामने आए, जिनके बीच बहस से शुरू मामला पथराव एवं बमबारी में तब्दील हो गया। बवाल को नियंत्रित करने के लिए स्थानीय पुलिस समेत अन्य थानों से भी पुलिस फोर्स तैनात की गई। समुदाय के लोगों ने पुलिस पर भी पत्थरबाजी की। नमाज के दौरान मस्जिदों में हुई तकरीरों में कहा गया कि मोहम्मद साहब पर किसी भी प्रकार की टिप्पणी को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। वीओ डैश वही मुस्लिम संगठनों ने एकजुट होकर बाजार बंद होने का समर्थन किया और लोग सड़कों पर निकल आए। परेड चौराहे पर भारी संख्या में एकत्रित हुए लोगों ने बवाल करना शुरू कर दिया। कुछ ही देर में स्थितियां तेजी से अनियंत्रित होना शुरू हो गई। अथक प्रयासों के बाद लगभग चार घंटे चल रहे इस उपद्रव की स्थितियां कुछ नियंत्रित हुई, जिसमें पुलिस ने कई उपद्रवियों को हिरासत में लिया। सीएम योगी आदित्यनाथ मामले को गंभीरता से लेते हुए उपद्रवियों के खिलाफ सख्त कार्यवाही करने का आदेश दिया। वहीं कांग्रेस पार्टी द्वारा ट्विटर पर दिए गए बयान में उन्होंने कहा कि भाजपा ने भीड़ तंत्र के रूप में जो भस्मासुर पाले हैं, अब वे रंग दिखा रहे हैं। कितनी गंभीर बात है कि देश के राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री और मुख्यमंत्री सभी Kanpur में हैं, उसके बाद भी वहां हिंसा भड़क गई। यूपी में कानून का राज खत्म हो चुका है। आम जनता से अपील है कि शांति बनाए रखें। Kanpur पुलिस कमिश्नर विजय सिंह मीणा ने अपने बयान में कहा कि हमारे पास फोटो और वीडियो है। उपद्रव करने वालों पर गैंगस्टर एक्ट के तहत कार्यवाही होगी, उनकी संपत्तियां जब्त की जाएंगी। सीसीटीवी की मदद से पथराव करने वालों की पहचान की जा रही है। बवाल को नियंत्रण में रखने के लिए रैपिड एक्शन फोर्स तैनात की गई है तथा बैरिकेडिंग लगाकर एरिया को सील किया गया है।